हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel LLB videos में। आज हम बात करते हैं Session Court और District Court क्या होती है, चलिए जानते हैं। जैसा कि आपके किसी दोस्त के ऊपर किसी गंभीर क्राइम का आरोप लगाया गया है, तो ऐसे में उसको आजीवन कारावास की सज़ा हो सकती है। आप या वो अपनी सुरक्षा के लिए कहाँ जाएंगे? तो इसका आंसर है Session Court. Session Court एक ऐसी कोर्ट है जो उन मामलों से निपटती है जिनमें सात साल से ज़्यादा की सज़ा होती है या फिर आजीवन कारावास या मृत्युदंड की सज़ा हो सकती है, जो कि गंभीर अपराध के प्रोसीडिंग के लिए बनाई गई है। चलिए जानते हैं Session Court किसे कहते हैं। Session Court को ही कोर्ट ऑफ सेशन कहा जाता है, जिसकी स्थापना राज्य सरकार द्वारा की जाती है। इस कोर्ट में नियुक्त होने वाले जजों की नियुक्ति राज्य के हाई कोर्ट के जजों द्वारा की जाती है। जैसा कि राज्य में एक डिवीज़न में केवल एक ही Session Court होना चाहिए। Session Court में क्रिमिनल से जुड़े मामलों का निपटारा किया जाता है। उदाहरण के लिए चोरी, डकैती, हत्या, लूटपाट आदि के मामलों का निपटारा Session Court में ही किया जाता है। किसी भी जिला में आपराधिक या सिविल मामलों के लिए दो अलग अलग न्यायालय होते हैं। जैसा कि आपराधिक मामलों की सुनवाई सत्र न्यायालय यानी Session Court में की जाती है, उसे Session Court कहा जाता है। हालांकि दोनों न्यायालयों के न्यायाधीश यानी कि जज एक ही हो सकते हैं। जिला न्यायाधीश जिला स्तर पर सबसे बड़ा न्यायिक अधिकारी होता है और इनके पास डिस्ट्रिक्ट और सेशन दोनों ही न्यायालयों की सुनवाई करने का अधिकार होता है। अब हम बात करते हैं District Court की, जिला न्यायालय किसे कहते हैं। भारत में जिला स्तर पर न्याय देने के लिए निर्मित न्यायालय जिला न्यायालय District Court कहलाता है। सिविल मामलों की सुनवाई जहां पर होती है उसे जिला न्यायालय यानी District Court कहते हैं। जिला न्यायाधीश के पास न्यायिक और प्रशासनिक दोनों प्रकार की शक्तियां होती है। उसके पास जिले के अन्य सभी अधीन न्यायालय का निरीक्षण करने की शक्ति भी होती है। और यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो ऐसी वीडियो के लिए आप मेरी LLB videos को फॉलो करें एंड चैनल को सब्सक्राइब। Thank you.